Kaziranga grasslands of the giants. अब ये जिसने लिखा है, जिस ऑथर ने लिखा है, उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। He was born in New Delhi in 1952। Valmik Thapar उनका नाम था। उन्होंने ऑलमोस्ट 40 ईयर्स स्पेंड किए थे अपने टाइगर्स ऑफ इंडिया को उनके बारे में पढ़ने में, और उन्होंने बहुत सारी बुक्स लिखी, more than 20 books he has written. और उन्होंने काफ़ी सारी डॉक्यूमेंट्रीज बनाई वाइल्ड लाइफ के ऊपर, जो उन्होंने बीबीसी को दी, Animal Planet, Discovery, National Geographic channels, ये सब जो हैं नेशनल चैनल्स जो हैं, इन सबको अपनी, अ, लिखी हुई बुक्स भी दी, डॉक्यूमेंट्रीज जो उन्होंने बनाई वो दी इन्होंने। Now what is Kaziranga? Grasslands of the giants. Giants मतलब जो वाइल्ड एनिमल्स, बड़े-बड़े वाइल्ड एनिमल्स हैं। Kaziranga is a land of a megafauna. Megafauna means बड़े ह्यूज जो एनिमल्स होते हैं आपके, जैसे rhino, tiger, elephant, wild buffalo, ये सब हैं। Greatest story of India's wildlife conservation. तो यहाँ पर काफ़ी, अ, अच्छा उन्होंने आगे एक्सप्लेन किया कि kaziranga में आप क्या देख सकते हैं। वो बोल रहे हैं कि आपको kaziranga नेशनल पार्क को एक्सपीरियंस करने के लिए आपको खुद को विजिट करना पड़ेगा, सिर्फ पढ़ने से काम नहीं होगा। आप वहाँ जाओगे, आप लाइव देखोगे तो आप एक्सपीरियंस कर सकोगे कि जो आ-, जो आपने kaziranga के बारे में सुना, जो पढ़ा, वो एक्चुअली सही था। तो ऑथर बोल रहे हैं जब मैं वहाँ पे फर्स्ट टाइम गया, वो बोलता है कि मैं बहुत लकी था कि मैं वहाँ जा पे पा-, जा पाया। वो कहते हैं मेरे कलीग थे और मेरे ओल्ड फ्रेंड थे एस देव रॉय, वो बहुत ही अमेजिंग मैन थे जिन्होंने अपनी पूरी लाइफ, अ, इनक्रेडिबल वाइल्ड लाइफ को बचाने में लगाई। आसाम की जो वाइल्ड लाइफ है उसको हमेशा सेव करने के लिए उन्होंने अपनी लाइफ को यूज़ किया। तो वो उसके साथ थे, ऑथर के साथ थे। ये बोल रहे हैं कि ऑलमोस्ट, अ, जब अर्ली नाइनटीन नाइन्टीज़ था तब कोई डर नहीं था वहाँ की वाइल्ड लाइफ को, जो आज की डेट में है। आज की डेट में आपने देखा होगा कि कितने सारे वाइल्ड एनिमल्स ख़त्म हो गए हैं और उनको डर भी है कहीं ना कहीं और ज़्यादा, अम, एक्सटिंक्ट होने का एक्चुअली। तो अर्ली नाइन्टीज़ में ये डर नहीं था। kaziranga बहुत स्टनिंग जगह है, बहुत अमेजिंग जगह है। यहाँ पर जो ग्रास लैंड है, जो पूरी की पूरी ग्रास लैंड है, वो बहुत ही ज़्यादा फैली हुई है और ये ब्रह्मपुत्र रिवर के आसपास है पूरी की पूरी। यहाँ पर इस, इस, अ, फॉरेस्ट के एक साइड से आपकी ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र रिवर फ्लो कर रही है। ना ऑथर अपना फर्स्ट डे बता रहा है। जैसे फर्स्ट डे सबसे पहले वो वेस्टर्न रेंज, मतलब पा-, जो आपका नेशनल पार्क था उसकी वेस्टर्न साइड पे वो गए। वहाँ पर उनको एक साथ में उनका रेंजर था जिसका नाम था पंकज शर्मा। रेंजर मतलब जो देखभाल करते हैं वहाँ की। वो वेस्टर्न रेंज से लेकर उनको ईस्टर्न रेंज तक वो उनके साथ में थे। और ईस्टर्न रेंज में उनको एक और, अ, काफ़ी डायनामिक करेक्टर, मतलब एक ऐसे इंसान मिले जो बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक थे, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एटीट्यूड वाले थे। तो वेस्टर्न, वेस्टर्न रेंज में उनको पंकज शर्मा मिले और ईस्टर्न रेंज में उनको बोडो मिले, उनका नाम था बोडो।
तो देबरॉय और ऑथर इन्होंने ऑलमोस्ट दस घंटे स्पेंड किए from dawn to dusk. Dawn वो टाइम होता है जब रात रात शाम ख़त्म होती है और रात शुरू होती है। और डस्क वो टाइम होता है जब रात ख़त्म हो रही होती है और सुबह चढ़ती है, जिस, जब हम बोलते हैं शाम को दिन अंदर बाहर होता है that is don. और सुबह वो होती है जब बिल्कुल अर्ली मॉर्निंग होती है, जब हल्का हल्का सूरज निकलना शुरू होता है तो डस्क टाइम होता है। तो ऑलमोस्ट उन्होंने दस घंटे स्पेंड किए from dawn to dusk enveloped in the beauty of its unique wilderness system मतलब उस जंगल में, उस नेचर की ब्यूटी में पूरा वो घिरे हुए थे उस नेचर की ब्यूटी से, वहाँ की वाइल्ड लाइफ की ब्यूटी से। वो ये दिन कभी नहीं भूल सकते, वो कहते हैं nature wove its spell around me like never before मतलब वहाँ की नेचर ने उनको ऐसे अट्रैक्ट किया हुआ था, उनको ऐसा बांधा हुआ था अपने आप में, जैसे उन्होंने कभी पहले महसूस नहीं किया। उन्होंने ऑलमोस्ट वन ज़ीरो एट राइनोज देखे। फिर वहाँ पे जैसे वॉच टावर होता है नेशनल पार्क्स में टावर टाइप बना होता है जहाँ से बैठकर आप पूरा रेंज देख सकते हो। तो उस वॉच टावर का नाम था बाहुबल, वेस्टर्न रेंज में था ये। तो वहाँ पे बैठ के वो चाय पी रहे थे गरम गरम तो एकदम से अलार्म बजा कि दूर साइड पे लंबी लंबी घासें थी जहाँ से टाइगर दिखा वहाँ पर। पानी की कोई जैसे छोटी छोटी वाटर बॉडीज़ होती हैं फॉरेस्ट में तो वहाँ पे कहीं कोने पे वहाँ पे टाइगर दिखा। तो kaziranga में काफ़ी ज़्यादा टाइगर्स हैं और वहाँ पे काफ़ी बड़े बड़े ह्यूज साइजेस के टाइगर्स हैं। तो वो कहते हैं हमने बाहर झांका तो हमने देखा कि टाइगर हमारे पास से होकर जा रहा है, मतलब वो तो ऑब्वियसली टावर के अंदर थे तो खिड़की में से झांक रहे थे। तो उन्होंने देखा कि टाइगर उनके पास से होकर जा रहा है और टाइगर अनअवेयर था कि वो वहाँ पे बैठे हुए हैं अंदर टावर के अंदर। फिर उन्होंने बोला कि हम एक ओल्ड फॉरेस्ट रेस्ट हाउस में हम रुके लंच के लिए। वहाँ पर उन्होंने देखा कि पानी के पास दूसरी पानी की वाटर बॉडी में बहुत सारे एलिफेंट्स एलिफेंट्स का झुंड वहाँ पर नहा रहा था। तो वो डिस्क्राइब कर रहे हैं कि उन्होंने फॉरेस्ट में, नेशनल पार्क में क्या-क्या देखा। में kaziranga ही एक ऐसी जगह है जहाँ पर आपको अफ्रीका की वाइल्ड लाइफ की याद आ सकती है। यहाँ पर बड़े-बड़े जाइंट एनिमल्स हैं, rhinos, elephants, wild buffaloes, wild dogs, जिनके छोटे-छोटे अनगुलेट्स हैं, और टाइगर्स मिलेंगे आपको जो बहुत ह्यूज हैं और जो बहुत अच्छे खाते पीते टाइगर्स दिखते हैं, जैसे अच्छा शिकार वगैरह करते होंगे। यहाँ पर जो ये जो बड़े-बड़े एनिमल्स हैं, इन्होंने ही ये ग्रासलैंड को बचा के रखा हुआ है, मतलब कि ये किसी को भी अंदर घुसने ही नहीं देते हैं। जैसे दूसरे फॉरेस्ट में आप देखते हो, बाकी उनकी तरह यहाँ आप किसी भी लोकल ह्यूमन बीइंग को घूमते हुए कभी नहीं देखोगे। जो लोकलाइट्स होते हैं, जो आसपास रहते हैं, कभी भी आपको ऐसे कोई बंदा घूमते हुए नहीं दिखेगा। क्यों? क्योंकि एक डर होता है कि बड़े जानवर उनको मार सकते हैं। ऑथर बोलता है जब हम जीप में ड्राइव कर रहे थे तो ऑलमोस्ट सिक्स राइनोज ने हम पर चार्ज करने की कोशिश की, हम पे अटैक करने की कोशिश की। और सबसे ज़्यादा डरावना तब होता है जब टाइगर आपके आसपास आपको दिख जाए तो हो सकता है वो आपको अटैक करे। वो बोल रहे हैं जैसे हम आसपास घूम रहे थे तो हमने देखा कि जितने भी फॉरेस्ट के स्टाफ थे वो सब वेल आर्म्ड थे। मतलब उनके पास प्रॉपर जो जैसे हथियार वगैरह होता है वो सब था कि कल को कोई जानवर अटैक कर दे तो वो उस उस टाइम पे इमीडिएटली रिएक्ट कर सके, अपने आप को बचा सके, लोगों को बचा सके। तो ये चीज़ दूसरे नेशनल पार्क्स में देखने को जनरली नहीं मिलती है। तो वो जो ये आपके स्टाफ मेंबर्स हैं, फॉरेस्ट स्टाफ मेंबर्स हैं, वो फॉरेस्ट के पोस्ट के ऊपर रहते हैं और वो चलने के लिए भी बड़े बड़े डंडों का यूज़ करते हैं। और वो जनरली जंगल का जो मेन्यू होता है, केन बैम्बू शूट से जो भी डिलीशियस स्पाइस्ड फ़ूड बनता है वो वही खाते हैं, तो वो रहते ही वहीं पर हैं। ह्यूमन इंट्रूडर्स मतलब जो बिना परमिशन के घुसकर जानवरों को हंट कर लेते हैं, तो वो आपको जो जिनके पास ऑटोमेटिक राइफल्स भी होते हैं और उनका पर्पस ही यह है कि वो राइनोस को मार के उनको हॉर्न के लिए, उनके सींगों के लिए उनको मारा जाता है। तो बिग गन बैटल्स होती हैं जनरली फॉरेस्ट स्टाफ और पोचर्स के बीच में हर साल। जैसे कुछ लोग आए इलीगली मारने के लिए और फॉरेस्ट स्टाफ ऑब्वियसली उनको जानवरों को बचाएगा, तो उनके बीच में भी कई बार लड़ाई हो जाती है, गन बैटल्स हो जाती हैं और उस केस में काफ़ी लोग घायल भी होते हैं, काफ़ी डेथ्स भी हो जाती हैं, डेथ्स भी हो जाती हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे कि जो वाइल्ड लाइफ है उसको कैसे बचाया जाता है, protection at its very best and a lesson for the rest of India. मतलब बाकी जो इंडिया में और भी जो नेशनल पार्क्स हैं उनके लिए एक लेसन है कि कैसे वाइल्ड लाइफ को बचाना चाहिए। फिर ऑथर बोलते हैं कि kaziranga एक बहुत ही रियल जगह है। This is veritable Noah's Ark and India की सबसे बड़ी स्टोरी है वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन के लिए, जैसे वाइल्ड लाइफ को कैसे बचा के रखा हुआ है, कैसे संजो के रखा हुआ है। हमें भूलना नहीं चाहिए कि अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी में जो राइनो की पॉपुलेशन थी वो सिर्फ बारह थी, ट्वेल्व थी, और आज की डेट में वहाँ की राइनोस की पॉपुलेशन सिक्सटीन हंड्रेड से एटीन हंड्रेड है, if not more. और सिर्फ राइनोज ही नहीं, और भी जो मेगाफोना है और भी जो ह्यूज वाइल्ड एनिमल्स हैं उनकी भी पॉपुलेशन बड़ी है। सिर्फ वो इसीलिए बड़ी है क्योंकि हमने कंजर्व करके रखा है, उनको बचा के रखा हुआ है। वहाँ की बर्ड लाइफ बर्ड लाइफ भी बहुत अच्छी है, वहाँ पे आपको बहुत डिफरेंट डिफरेंट वाइल्ड बर्ड्स भी दिखेंगी और वहाँ पे ग्रेटर पायड हॉर्नबिल्स भी एक तरीके की बर्ड ही होती है, वो आपको दिखेगी हवा में तेज़ी से ऊपर से नीचे आती हुई, एकदम तेज़ आवाज़ करते हुए, स्क्रीच करते हुए, that is तेज़ी से आवाज़ करते हुए नीचे की तरफ आना। फिर वो हवा में आपको घूमते हुए दिखेगी। उसके बाद बहुत सारी आपको फिशिंग ईगल्स दिखेंगी जो तेज़ी से नीचे आती हैं, हवा में स्वूप करती हुई नीचे आती हैं हवा में तेज़ी से, और जो फिश लेडन वाटर बॉडीज़ हैं सीधा उसके अंदर घुसती हैं अपना हंट करने के लिए। Red jungle fowl dart in and out of lush green foliage, मतलब यहाँ पर डिफरेंट वाइल्ड बर्ड्स बताई हुई हैं। पहले आपकी हॉर्नबिल्स हो गई जो आपको हवा में घूमती हुई दिखेंगी तेज़ आवाज़ करते हुए। फिर दूसरा फिशिंग ईगल्स दिखेंगी जो तेज़ी से ऐसी छोटी छोटी वाटर बॉडीज़ में सीधा घुसती हैं अपना हंट करने के लिए जहाँ पर फिशेज़ होती हैं वो फ़िश का हंट करती हैं। फिर रेड जंगल फाउल मिलेगा आपको लंबी लंबी झाड़ियों में से अंदर बाहर घूमते हुए, झांकते हुए। यहाँ पर thousands of you can find pelican fishes जो आपको पानी में एबंडन दिखेंगी, ढेर सारी दिखेंगी। फिर स्वैम्स के आसपास आपको स्वैम पैट्रिज अगेन एक तरीके के बर्ड्स ही हैं ये ये सब दिखेंगे और बहुत सुंदर और बहुत डेलिकेट ये सब बर्ड्स होती हैं। तो it's full of wild life and beautiful wild life. Six stanza में वो बोल रहे हैं कि आप बहुत लकी होगे अगर आप वहाँ जाओ, आप खुद देखो कि आपको और भी लैंड से पानी में जाते हुए, पानी से लैंड में जाते हुए बहुत सारे दिखेंगे। You can find otters also, वो अपना बार बार सर अंदर बाहर अंदर बाहर करते हैं पानी में जब वो फिशिंग कर रहे होते हैं। फिर आपको ईगल्स दिखेंगी, ग्रे हेडेड ईगल्स दिखेंगी जो पानी के अगेन अंदर बाहर होती हैं मछलियाँ पकड़ने के लिए। मछलियाँ पकड़ती हैं वो अपने क्लॉज में प्रे करने के लिए, शिकार करने के लिए। फिर जो फॉरेस्ट की जो ग्रासलैंड्स हैं वो बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग कलर लगता है, ग्रीन कलर जो दिखता है एकदम घना होता है। और जो इतनी घनी घास जो उग रही है वो सारी coiled, looped and encircled in an endless embrace, मतलब वो बहुत ब्यूटीफुल व्यू होता है वहाँ का। वो वहाँ के व्यू को एक्सप्लेन कर रहे हैं, घुमावदार, एक के साथ एक जुड़े हुए, गोल गोल घूमे हुए और बहुत सारे एंडलेस है वहाँ पर ब्यूटी वहाँ की। Okay, in seven stanza they are saying कि जो हिली फॉरेस्ट है, जहाँ पर हिल्स हैं, जहाँ पे घने जंगल हैं, वहाँ पर अगेन यहाँ पे एनिमल्स के नाम हैं, हुलॉक गिबन्स आपको मिल सकते हैं, कैप्ड लंगूर्स मिल सकते हैं, क्लाउडेड लेपर्ड्स मिल सकते हैं जो जनरली ज़्यादा देखने में नहीं आते हैं, एमरल्ड डॉव्स देख सकते हो आप, इंपीरियल पिजन्स देख सकते हो। फॉरेस्ट की कैनपी मतलब जब आप ऊपर से व्यू देखो तो जंगल कैसा दिखता है, एकदम ढका हुआ। कैनपी मतलब जो टॉप लेयर होती है फॉरेस्ट की, जहाँ पर हमको सिर्फ पेड़ के ऊपर की टॉप लेयर दिखती है, तो वहाँ पर आप देख सकते हो इम्पीरियल पिजन्स को अंदर बाहर घूमते हुए पेड़ों की छत पे। फिर जो छोटे छोटे ग्रास लैंड्स है जहाँ पर ज़्यादा घने घर ग्रास लैंड नहीं है, वहाँ पर आपको हॉक डियर मिल सकते हैं, स्वैम्प डियर मिल सकते हैं, hundreds of thousands of hog deer है, मतलब कितने ज़्यादा डियर्स हैं वहाँ पे, हॉक डियर्स आपको दिखेंगे वहाँ पर घूमते हुए फ्लड प्लेन्स ऑफ इंडिया में आप देख सकते हो। तो वो जनरली आज के डेट में वो वहीं दिखते हैं जहाँ पर उनका हैबिटेट है, जहाँ पर वो सर्वाइव करते हैं। डियर्स को आप पहले फ्लड प्लेन्स हर जगह देख सकते थे, पर आज की डेट में वो वहीं दिखेंगे जहाँ पर उनके हैबिटेट्स बचे हैं, because हमारे इंसान ने इतना ज़्यादा एक्सप्लॉइट कर दिया सब जगह, तो जहाँ उनके हैबिटेट्स जहाँ सर्वाइव हो रहे हैं अब वहीं आपको दिखेंगे। छोटे छोटे हर्बीवोरस के लिए जगह बनती है Grasslands में जाइंट वाइल्ड एनिमल्स के थ्रू। वो कैसे होता है? हमें ये पता है हमारी जो लाइफ चेन है पूरी की पूरी एक दूसरे के ऊपर इंटरडिपेंडेंट होते हैं एनिमल्स। जैसे एलिफेंट्स और राइनोज घने जंगल में जाते हैं, ऊँची घासों के बीच में जाते हैं, रास्ता बनाते हैं और वहाँ की जो जैसे घास फूस है वो छोटे जानवर खा जाते हैं। तो सब एक दूसरे के ऊपर इंटरडिपेंडेंट है। जो सांबर है, जो सांबर एनिमल होता है, वो घने जंगलों में, घने जंग एवरग्रीन फॉरेस्ट के जो ग्लेड्स होते हैं, मतलब जंगल के बीच में कुछ ऐसी जगह होती हैं जो पूरी खुली होती हैं, तो सांबर वहाँ जाके छुपता है। तो बोलते हैं what a magical assortment of life it is, मतलब हर जानवर के लिए अलग जगह है, हर कोई अपने हिसाब से रास्ता ढूंढ लेता है अपने रहने के लिए, तो how magical it is. तारे हैं पूरे, तो एकदम से एक शार्प कॉल आती है हॉक डियर की, जिससे वहाँ की एकदम से जैसे कहते हैं पीसफुल था, कोई आवाज़ नहीं थी, कुछ नहीं थी, ये तो एकदम से एक शार्प सी आवाज़ आती है हॉक डियर की, तो एकदम सब पूरा एनवायरनमेंट ही जैसे चेंज हो जाता है। फिर वो देखते हैं कि घास में से एक टाइगर निकल कर आ रहा है जो बहुत ज़्यादा मैस्मरिक है, मतलब बहुत फैसिनेटिंग है, बहुत अट्रैक्टिंग है। तो एकदम से उसके ऊपर catching the rays of the setting sun, जब सन ढल रहा है तो उसकी जो ढलते हुए सन की जो रेज हैं वो उसके ऊपर पड़ रही हैं। बोल रहे हैं कि क्या kaziranga सर्वाइव कर पाएगा आज की दुनिया के प्रेशर में? हम लोग जंगल ख़त्म कर रहे हैं, हम लोग एनिमल्स को मार रहे हैं, क्या पॉलिटिकल विल है, क्या किसी की इच्छा है कि हम इस पैराडाइज को हमेशा ज़िंदा रखें, इस स्वर्ग को ज़िंदा रख सकें? डाउटफुल रहता है बिकॉज एक ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट बन गई है और कहीं ना कहीं it is a true wonder of the world, और सबका सपोर्ट चाहिए हमें इसको बचाने के लिए, ताकि जो फ्यूचर जनरेशन्स आ रही हैं वो भी ये मैजिकल वाइल्ड लाइफ को देख सके। बिकॉज ये जो मैजिकल वाइल्ड लाइफ है ये इंडिया की वाइल्ड लाइफ की सबसे बेस्ट वाइल्ड लाइफ है। This is a true jewel in wildlife crown, India's wildlife crown.